हेलो दोस्तों स्वागत आप सभी को हमारे यूटूब चैनल में आज हम एक रेलबे ग्रूब डी एस्पारेंट के लिए मैंने एक मैथ्स का स्रीज श्टार्ट किया है इस श्रीज के अंतरगत आपको रेलबे ग्रूब डी के प्रिवियस एर जितने भी कॉस्टन्स पूछे गए थे उस सभी का स्वल्यूशन मैं इस चैनल पर पार्ट वाइज पार्ट ले करके आऊंगा तो ये हमारा पार्ट है आगे के पार्ट बहुत जल्द ही इस पे अपडेट किया जाएगा तो इस चैनल को आप लाइक करें सब्सक्राइब कर लें तो चलिए आज जो हमने सेट लाया है वह सेट है देशक्ति यहां पर डेट लिखा हुआ है साथ नौद दुहजर अठारा जो लास्ट होता है फोर से सारे फाइव पीम वाले उसमें है ठीक है तो उस सेट से हमने कॉस्टन्स लिये हैं उसी कॉस्टन्स को हम स्वाल्व करें और यसमें जानेंगे कि कैसे कम समय में कॉस्टन को स्वाल्व कि आयता है तो चलिए तो चलिए फ़र्श्टक्स की तरह हम लोग चलते है देखे फश्टक्षटन है X और Y की बरतमान आयो का अनुपात तीन अनुपात चार है पांच साल पहले उनकी आयो का अनुपात दिया हुआ है 5 रेसियो साथ था तो Y की परजेंट एज पुछा गया है तो देखिए इस रेसियो 4 X और Y की बरतमान एज मतलब अगर X की एज 3X है तो Y की एज 4X होगी क्या बताया गया है हमें 5 साल पहले आयो का अनुपात दिया हुआ है तो 5 साल पहले माइनस कर लेंगे 5 साल यह जो दिया हुआ है 5 is to 7 ठीक है तो यहां से हम क्रोस मल्टिप्लिकेशन से सॉल्व कर लेंगे और X का पहले भेलू निकार लेंगे तो कितना हो जाएगा यह है इसको इसे और इसको इसे मल्टिप्लाइ कर लेंगे तो कितना हो जाएगा X is equal to minus 35 कि धर लेंगे तो minus 25 plus 35 यह तो कितना हो जाएगा 10 यह हो जाएगा 10 X का value 10 आ गया हमें पूछा गया है Y का percentage तो Y का percentage कितना है 4X यानि कितना हो जाएगा Y का percentage 4 into 10 यानि 40 हमारा answer होगा ठीक है तो इस question को हम लोग इस तरह से basic से करेंगे second matter बताते हैं हम लोग इसको कुछ trick apply करते हैं चलिए इसको हम लोग कैसे solve करेंगे कि देखे इसमें क्या होता है कुछ पहले हम आपको समझा देते हैं suppose कर लेते हैं अगर एक का percentage 5 साल है अभी ठीक बी का percentage मान लेते हैं 10 साल है ठीक है अगर हम अभी दोनों का डीका एज का डीफरेंस पांच साल के बाद कितना होगा तो सुझ यह पांच साल के बाद कितना होगा difference हम इससा से पैंजी रहे है क्लिए को क्या है पांच साल के बाद इसका हो जागा 15 देनों difference निकालेंगे तो 5 साल के रहें बस इस aún eo हुआ था हमें दिया हुआ है एक्स और वाई का अनुपात तीन अनुपात चार है सबुछ कर लेते हैं थी रेशियो फोर अगर परजेंट है पांच साल पहले दिया हुआ इसका अनुपात पांच अनुपात साथ है तो हमें क्या बताया जो डिफ्रेंस होगा एज का हमेशा से केम रहता है कभी भी निकालेंगे आज से चार सल पहले और और लेतं पहले बाद कुछ भी होगा ईसकाल पूसे मलिकussa क्रवलेंगे तो न्यारेशियो कितना जाएगा 6 ratio 8 और ये 5 ratio 7 देखिए अब age का difference same आ गया मतलब हमाई ratio भी अब सही आ गया अब क्या देखते हैं अगर age का age अभी present age 6 unit है तो 5 साल पहले x का age 5 unit है मतलब difference कितना आ गया एक unit एक unit मतलब 5 साल का हमें दिया हुआ है एक unit is equal to 5 तो 6 unit is equal to कितना हो जाएगा 30 और 80 unit is equal to कितना हो जाएगा 40 मतलब x का present is 30 years और y का present is age 40 years तो इससे भी आप असानिस को निकाल सकते हैं ठीक है इस तरह इस तरह से 2 metrch से आप जो भी असान लगया आप उसको solve कर शकते हैं चल्द थर्ड कोशन इस तरफ चलते हैं ठर्ड कोशन जिमेटरीस जिमेट्रीश है देखे इसमें दिया हुआ है एक फिगर दिया हुआ है इसमें दिये गए आरेक में Tu parallel है PS का देखें यह टी यू एक लाइन है यहां पर यह PS के parallel दिया हुआ है और बिंदू Q और R PS परिस्थित है साथ ही एंगल PQT देखें एंगल PQT आर क्यू टी ये हमें दिया हुआ है X-50 डिग्री तथा एंगल TUR ये इस एंगल का भेलू दिया हुआ है X-50 डिग्री तो निकालना है एंगल U-R-S ये एंगल हमें निकालना है पहले हम X के भेलू निकाल लेते हैं देखिए अगर कोई लाइन है इस लाइन को कोई दूसरे लाइन अगर डिवाइड करता है तो इस दोने एंगल का सम 180 होता है ठीक तो यहां से देख सकते हैं ये दोने एंगल दिय का जाएगा 180 मतलब x plus x minus 50 is equal to 180 यहां से x का भेल दूब हम निकाल लेंगे 2x is equal to 230 मतलब x का भेल दूब आ जाएगा हमारा 150 डिग्री 150 डिग्री x का भेल दूब 150 डिग्री है तो इस एंगल यह जो एंगल आप देखना है अगर दो लाइन पैरलल है ठीक है तो यह और यह इसको एकांतर एंगल करते हैं और यह दोने एंगल क्या होता है इक्वल होता है ठीकत असी तरह से आप देख लिए यह एंगल और यह एंगल क्या हो जाएगा एक्वल मतलब इसका जो भेल्लू होगा वही इसका भेल्लू होगा एक्स का भेल्लू होगे 115 आ चुका है यहांपा पूट कर लेंगे तो यह हो जाएगा हमारा 115 पलस 25 यह हो जाए कितना 140 डिग्री किया से हमारा आग्या अंसर 140 डिग्री तो चलिए next question की तरफ चलते हैं अब देखिए यह कापी असान है सिर्फ माइनस करना है लेकिन इसमें भी बहुत सारे बच्चियों कनफियन हो जाता है और गलती कर बैठते हैं तो देखिए इसमें गलती नहीं करना है आपको असानी समस्वल करना सिखाते हैं इसमें इसमें क्या है 0.02 को इतना से 0.02 से करना है आपको 2 अधेश्मेर हटार देजिये तो 100 माइनस का है WIN-anson कर लेंगे मतलब 20-18 हो जाएगा एक एक्र चलिये नेस्ट केंव निकालनाД対 next question है कैसे निकालते हैं हम लोग 36 का मौसव और 144 का मौसव तो मौसव निकालने के बहुत साथ तरीके हैं आपको जो हम बताते हैं मौल्टिप्लिकेशन मेटर से चाथीस दोनों में धुर्णना होता है हम लोग गांटे के लिए उसका अधार निकालना इसका तो ठारा हमारा ऑंशर हो जाएगा त्रीके अगला कौशन देखते हैं profit loss से है किसी बस्तू पर 12% लाव को जोड़ने पर विक्रेमुल 166 था यदि उस बस्तू को 4.62 में बेच दिये जाए तो हानी परतिसत निकानना है तो परित हम निकाल लेते हैं इसका क्रेमुल कितना होगा मतलब CP निकाल लेते हैं कोई मालेते CP अगर X है इस पर 12% लाव पर बेचते हैं तो यह हो जाएगा 112 by 100 यह हो जाएगा हमारा SP SP दिया गए हमें 616 तिहां से हम CP निकाल चकते हैं यह कितना हो जाएगा 28 और यह जाएगा 25 X का भेलू हो जाएगा आपका 660 इंटो 25 इसको डिवाइड कर लिजे 28 से डेट कर लिजे 2 जाएगा 56 2 एट 22 X का भेलू हो जाएगा 22 इंटो 25 इसको कैसे मल्टिप्लाइ की जाएगा 22 को इसको जाएगा 50 इंटो 11 डेट लिशकते हैं इसको 550 तो आपको असमार्टली मल्टिप्लाइ भी करना है जिससे कि आपको टाइम बच जाए अगर आपको CP अगया है तो निकालना है हानी परती सत SP अब दिया हुआ है 462 रुपया में अगर इसको हम बेजते हैं तो हानी परती सत निकालना है देखिए आप 550 में से 462 को माइनस करेंगे तो यहां से हानी निकल जाएगा फिर उसके बाद हम हानी परती सत निकालेंगे देखिए इसको माइनस कैसे करेंगे आप ऐसे नहीं करें कि इसको दस में से दूख भटाएंगे आठ हैगा इसे नहीं देखना है देखिए 462 इसको 500 प्रेंट कितना जाएगा थर्टी एट थर्टी एट हो गया 500 पूर गया यह और पचास यह यह यानि कितना जाएगा 58 यानि 88 आपका 88 लॉस हुआ और हम लॉस परसंटेज निकालते हैं लॉस हो गया 88 रुपी पांसव पाचास आपका दिया हुआ है इसको 100 से मल्टिप्लाइ कर लीजिए लिए जीरो से जीरो काटिए एलेवन एट जा एलेवन फाइब जा तू जा यानि कितना जाएगा आपको 16 परसंट आपका अंसर आपको दिया हुआ है 16 परसंट ठीक है चली अगला कॉस्चन देखते हैं वह कौन से भिन है जिसे एक बट्टे दू में से घटाने पर से तीन बट्टे चार होता है देखे सीधा कॉस्चन है एक भिन है जिसको हम लोग मान लेते हैं एक्स है ठीक है एक्स को हैं एक बट्टे दू में से घटाना है यवन बट्टी दू को एक्स घटाते हैं तो से इसपल निकलता है हमारे तीन बट्टे चार एक्स कर ड़्यूट कितना हो जाएगा एक्स एधर ले देते हैं 2 से मल्टीप्र दो से मल्टीप्र एक बटे-4 दूनों का बेस सेम हो गया तो 2-3 कितना जाएगा माइनस एक बट्टे चार ठीक है ता इसको अंसर यह भी जारो चलिए अगला कॉच्चन सॉल्व करते हैं अगला कॉच्चन है ट्रिग्रमेटरी से देखे इसमें दिया हुआ है साइन फाई माइनस कॉस फाई इज इक्वाल टू जीरो तो साइन फाई माइनस कॉस फाई माइनस कॉस फाई इज इक्वाल टू जीरो दिया इसका अगर साइन फाई कॉस फाई किस एंगल पे कॉल होता है छीद्दा बात है को फुर्टीफाइब पे फिर साइन फाई को धर लिसले फिर कॉस फाई kend झाल सकते हैं भी निकाल चांटे हैं यह फ़े से mm isey 5 थें ईक्वाब टू सबस्टीफाइश को जाय आपको वया neighborhood सब्सक्राइब कर लिए चलिए हम इसमें पूट करते हैं साइन का पावर फोर है तो पता होगा आपको 45 पूट करें कितना जाएगा साइन 45 वेलू होता है वन बाय रूट टू का पावर वन बाय फोर पॉलस सेम यही होगा तो डैट इसको हम दो से मल्टिप्लाइ करते दोनों सेम चीज होगा तो पलस साइन 10 स्कॉर फाई मतलब वन सिधा देखें आप वन का पावर टू का हॉल फोर कितना जाएगा वन बाय फ आपको आंसर हो जाएगा चली नेस्ट लोशन देखते हैं नेस्ट लोशन जो है पुछ रहा है दिये गए प्रसंट को परदे और निर्ने करें कि निम लिखित में से कौन से जनकारी प्रसंट का उतर देने के लिए परियाप्त है तो इसमें पूछा गया प्रसंट में एक प्रसंट करते हैं अगर निकला तो ठीक है जिसानल का एलप लेंगे धिश्यक्क जो दिया है एक सरकल है मैं सरकल है circle से एक angle center पे बना हुआ इसको theta है ठीक है यह point A है और यह point B है और एक third circle arc से बना हुआ यह angle यहाँ पर है कहीं पर यह यहाँ भी बना सकते हैं कहीं भी बनाएंगे ति यह जो angle होता है जो C का angle 30 दिए दिया हो यहाँ पर यह angle A O B का half होता है इसको हम दो से multiply कर देंगे तो यह फर्मूला से आ जाएगा तो यह जाएगा तो यह जाएगा तो यह जाएगा 60 दिगी बीना कि सेकेंड एस्टेटमेंट को यूज किये हुए ही हम इसका answer निकाल सकते हैं मतलब इसका आंसर के बाद एक पर याप दुसरे की कोई जवरत नहीं है तो दुसरे को सिर्फ यूज करके हम निकाल सकते हैं टीटाग वहलो तो सिर्फ फर्स्ट को इस्तिमाल करेंगे और आंसर आपका आजाएगा चलिए लास्ट पॉस्टन है यह पी रेश्यू 18 दिया हुआ है इसको इक्वरेंट भी बोलते हैं थिरी तिहां सिंपल है इसको बाणसर निकाल ये सिक्स याने फिक वेलो कितना जाएगा आपका थाक्टी बस एक अपाट कापी आसां सो कॉस्टन तस्कोचन आपको हमने करवाया है विडियो में आशा करता हूं आपको यह क्वेडियो अच्छा लगा होगा विडियो पसंद आया होगा अगर यह वीडि